अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Abdullah Afridi from GM Corporation. और आज इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ girsan mc28 tv2 pistol का, जो कि टर्किश मेड पिस्टल है। girsan काफ़ी खूबसूरत रिलायबल पिस्टल बनाती है और इनकी पी टी नाइन्टी टू जो बीटा पिस्टल है उसकी क्लोन कॉपी की वजह से ये कंपनी काफ़ी मशहूर हो गई थी और रिलायबल पिस्टल्स बनाती है। अब अभी इनकी ये नई सीरीज़ चल रही है polymer frame में। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा और प्राइस टैग के बारे में बताऊंगा कि मार्केट में इसका क्या रेट चल रहा है। तो वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाले हमारी जितनी भी फायर आर्म्स रिलेटेड वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। शुक्रिया, स्टार्ट करते हैं। girsan mc28 tv2 ये आपको girsan की अपनी बॉक्स पैकिंग में मिल जाती है। ब्लू कलर की बॉक्स पैकिंग है और काफ़ी खूबसूरत पैकिंग है। इस साइड पे आपको इसका सीरियल नंबर मिल जाता है। बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक बुकलेट मिल जाता है, इसकी सारी डिटेल्स आपको इसमें मिल जाएगी। ये एक ब्रश है और I think दो ब्रश है, एक छोटा ब्रश है, एक बड़ा ब्रश है बैरल के लिए। जब भी आप फायर करें तो इसके थ्रू आप इसकी सफाई कर सकते हैं। ये इसके साथ आपको लुब्रिकेंट्स भी मिल जाती है। girsan की अपनी मैगजीन लोडर है और दो ही मैगजीन आपको मिल जाती है मैकगार की। बेस कैप इसका polymer से बना हुआ है और उस पर girsan का लोगो लगा हुआ है। इस साइड पे इसको, इस साइड पे आपको इंडिकेटर्स मिल जाती है। 17 बुलेट्स इसमें आती है और काफ़ी खूबसूरत मैगजीन क्वालिटी है। ब्लू फॉलोवर के साथ ये आता है, ठीक है। ये एक्स्ट्रा स्ट्रिप्स है इसके साथ दो, अगर बाय स्टैंडर्ड जो स्ट्रिप्स इसके साथ आई है उसमें आपका हाथ कंफर्टेबल फील नहीं होता तो आप फिर ये स्ट्रिप लगा सकते हैं। ये दो I think एक ही है। ये प्लेट है red dot sight के लिए, एक इस पे लगा हुआ है, तो अगर आप दूसरा साइड लगाना चाहते हैं रेड डॉट तो आप फिर इस बेस को इस्तेमाल कर सकते हैं। पिस्टल की तरफ आते हैं। girsan mc28 tv2 ये red dot sight optic ready pistol है। इसके साथ बाय कंपनी जो है आपको रेड डॉट प्रोवाइड करती है। बहुत ही खूबसूरत और रिलायबल पिस्टल बनाती है girsan। और तुर्किश जितनी भी फायर आर्म्स है आजकल पूरी दुनिया में लोग उसको पसंद करते हैं। सरसिलमाज हो गई, girsan हो गई, टिसास हो गई, कैनिक हो गई, ये चारों कंपनियां बहुत ही रिलायबल प्रोडक्ट्स बनाती है। girsan अभी रिसेंटली इंपोर्ट हुई है, इससे पहले ये इंपोर्ट नहीं हुई थी, आ, लेकिन इनकी क्वालिटी काफ़ी खूबसूरत और रिलायबल प्रोडक्ट्स बनाती है। इनकी आ, वो P T ninety two pistol काफ़ी लोगों ने इसको पसंद किया है। अभी इन्होंने polymer frame pistol भी बनाना स्टार्ट कर दिया। ये girsan mc28 tv2 polymer frame इसका पॉलीमर से बना हुआ है और बाकी कंप्लीट स्टील से बना है। यहाँ पे आपको पिकाटिनी रेल भी मिल जाता है और इसकी हैंड ग्रिप काफ़ी खूबसूरत, आपका हाथ काफ़ी अच्छे तरह से इसमें फिट हो जाता है। तीन उंगलियाँ फिट आ रही है, एक उंगली का स्पेस फिर भी मिल जाता है। दोनों मैगजीन आपको 17 शॉट वाली मिल जाती है। यहाँ पे आपको कंपेंसेटर्स भी मिल जाती है, जो रिकॉइल कंट्रोल में आपको हेल्प करता है कि रिकॉइल झटका जो है वो आपको कम महसूस हो। यहाँ पे girsan का फ़ॉन्ट्स भी आपको मिल जाती है mc28 tv2 deep engraving में। बैरल पे nine by nineteen M M, इस साइड पे आपको नीचे इस पिस्टल का सीरियल नंबर और नीचे मिल जाता है फ्रेम के ऊपर। दो जगह पे I think आपको सीरियल नंबर मिल जाता है। इसमें आपको मैनुअल सेफ्टी ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन आपको दो तीन किस्म की सेफ्टीज़ मिल जाती है। इसकी एक ट्रिगर में आपको सेफ्टी मिल जाता है ग्लॉक की तरह, और यहाँ पे आपको एक चैम्बर इंडिकेटर मिल जाता है और फायर पिन ब्लॉक हो जाता है जब ये पिस्टल गिर जाए ज़मीन पे, तो ग्लॉक की ऑलमोस्ट सारी सेफ्टीज़ आपको इसमें मिल जाती है और एक लोडेड चैम्बर इंडिकेटर आपको यहाँ पे मिल जाता है। बहुत ही खूबसूरत 9mm semi automatic pistol है। अगर आप लाइसेंस पे इसको चढ़ाना चाहते हैं तो आप आसानी से इसको चढ़ा सकते हैं। मैगजीन बटन जो है वो रिवर्सिबल है, अगर आप लेफ्ट हैंड यूज़र है तो आप इसको इस साइड पे भी कर सकते हैं। साइड्स इसकी जो है वो आपको मिल जाती है, ड्यूटेल फ्रंट साइड और ड्यूटेल नोचिट रियर साइड आपको मिल जाती है। I will definitely suggest कि अगर आप girsan pistol पसंद करते हैं polymer frame में तो turkish pistol, तो इनमें से आप girsan भी ले सकते हैं अपनी सेल्फ डिफेंस के लिए। डायमेंशन के ऊपर बात करते हैं तो इसकी कंप्लीट लेंथ आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक मिल जाती है 8.3 इंचेस। बैरल इसमें 5 इंचेस की लगी हुई है और चौड़ाई आपको इस पिस्टल का 1.1 इंचेस तक मिल जाता है। हाइट इसका 5.6 इंचेस का है। वेट इस कंडीशन में जब इसमें एम्प्टी मैगजीन हो तो इसकी कंप्लीट वेट बनती है 780 ग्राम तक। विदाउट मैगजीन 740 ग्राम तक वेट आता है, ठीक है। बहुत ही कंपैक्ट और फुल साइज पिस्टल है और आप आसानी से इसको कैरी कर सकते हैं क्योंकि वेट इतना हैवी नहीं है, आपको इतना तंग नहीं करेगा कंसील कैरी में कंटिन्यूसली। तो अभी इसकी प्राइस टैग के ऊपर आते हैं। तो girsan mc28 tv2 की डिटेल्स आप लोगों ने देख ली है। ये बिल्कुल आपको optic ready red dot sight के साथ आपको मिल जाता है और ये भी एक अच्छा ऑप्शन इसलिए है क्योंकि आपको पाकिस्तानी मार्केट में ओरिजिनल रेड डॉट्स नहीं मिलती, लेकिन इसके साथ आपको कंपनी जो है अपनी तरफ से आपको रेड डॉट प्रोवाइड करता है। तो ऑब्वियसली इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होगी ये चाइनीज़ रेड डॉट से।
अगर आप स्पोर्ट्स और या शूटर है, मतलब आप पिस्टल को कंपटीशन के लिए या स्पोर्ट्स खेलते हैं, उस पर टारगेट शूटिंग करते हैं, तो I think Girsan M C twenty eight T V two एक अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। एक तो इसमें कंपेंसेटर्स आपको मिल जाती है जो रिकॉइल को कंट्रोल करता है और ओवरऑल मैकेनिज्म एग्जैक्टली ग्लॉक की तरह है और रिलायबल पिस्टल है। polymer frame इसका डिज़ाइन है, काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन बना हुआ है। तो I will definitely suggest कि आप girsan mc28 की तरफ जा सकते हैं। अगर आप स्पोर्ट्समैन या शूटर हैं तो girsan mc28 एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है आपके लिए। प्राइस टैग के ऊपर आते हैं तो girsan mc28 tv2 ये आपको पाकिस्तानी मार्केट में मिल जाएगा एक लाख पचहत्तर हज़ार से लेकर एक लाख नब्बे, दो लाख के बीच में। ये रेट कभी भी फिक्स नहीं होता। अक्सर वीडियो में मैं जो रेट बताता हूँ वो एक्सपेक्टेड रेट होती है, वो फिक्स रेट नहीं होती। आप कंफर्म कर सकते हैं हमसे रेट, क्योंकि अक्सर मैं जो रेट बताता हूँ आपको फिर व्यूअर्स जो है कमेंट करते हैं कि यार ये इंपोर्ट खुल गया, वो हो गया। इंपोर्ट तो खुल गया, लेकिन इंपोर्ट के साथ रेट जो है वो डिपेंडेबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ड्यूटीज़ जो बढ़ गई, जो डॉलर रेट बढ़ रहा है दिन ब दिन, तो उसको भी आप देखा करें। इंपोर्ट खुलने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। अभी छः मंथ्स पहले जो रेट्स थे वो वही उस रेट पे आपको ये चीज़ें नहीं मिलेगी, तो आप लोग इस चीज़ को अंडरस्टैंड किया करें। बाकी जो भी रेट मार्केट में चल रहा होगा इंशाल्लाह हम भी आपको उसी रेट में और उससे कम रेट में आपको चीज़ प्रोवाइड करेंगे, जो भी चीज़ आप हमसे परचेज़ करते हैं। तो अगर आप लोगों ने हमारे साथ कांटेक्ट करना है तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पेज और गूगल से आप हमारी डिटेल ले सकते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए इंशाल्लाह हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो that's it, ये थी हमारी आज की वीडियो girsan mc28 tv2 के हवाले से। हम मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।